नमस्कार viewers the Apple and Music Confessions YouTube channel में आपका स्वागत है। आज की ये जो video है, ये हम दो टॉपिक पे बात करेंगे, एक summer pruning and second one fruit thinning. इसमें जो हम Fruit thinning करेंगे, पहले हम Fruit thinning के बारे में बात करेंगे। जो Fruit thinning है वो आपने मेनली जो आपका लेटरल है उसके जो उसकी स्ट्रेंथ है उसके अकॉर्डिंग आपने फ्रूट वहाँ पे रखने हैं। जो ब्रांच जितना फ्रूट होल्ड कर सकती है उसके अकॉर्डिंग ही आप वहाँ पे फ्रूट रखें। जैसे अभी आप यहाँ देखो, मैं आपको बताऊँ। और ये जो अननेसेसरी ब्रांचेस है जो हमें विंटर्स में प्रूनिंग कर के निकालनी होती है, वो हम आजकल ही निकाल सकते हैं, जो हमें नेक्स्ट ईयर के लिए स्पर फॉर्मेशन बना कर देगी एंड आपको जो है नेक्स्ट ईयर वहाँ पे क्रॉप लगेगी। ये आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे चार फ्रूट्स लगे हैं, यहाँ पर हम सिर्फ एक फ्रूट रखेंगे, बाकी हम रिमूव कर देंगे क्योंकि इसके पास इतना ही होल्ड करने की कैपेसिटी है। और ये दूसरा स्पर है, यहाँ पर हम एक या दो फ्रूट रखेंगे। इस तरह से ब्रांच के कैपेसिटी, होल्डिंग कैपेसिटी के अकॉर्डिंग आपने फ्रूट रखने हैं। और जहाँ पे आप अनवांटेड शूट्स है आप उसको रिमूव करके वहाँ पे स्पर फॉर्मेशन कर सकते हो। तो आजकल मेनली यही काम हो सकता है। बाकी जैसे आजकल बारिश बहुत हो रही है और आप अपने रूट्स को भी चेक कर सकते हैं कि कहीं पर जो है पानी इकट्ठा ना हो रहा हो और उससे जो आपके रूट रॉट क्रिएट ना हो प्लांट के आसपास। ये दो तीन चीज़ें आजकल आपको ध्यान रखनी होती है। तो आज के लिए अभी इतना ही, मिलते हैं अगली video में। उम्मीद करता हूँ ये video भी आप लोगों को पसंद आई होगी और हमेशा की तरह आप इसको भी बहुत सारा प्यार देंगे। तो मेरे साथ हमेशा जुड़े रहने के लिए मेरे ऑफिशियल फेसबुक पेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका नाम है the Apple and Music Confessions. और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स ज़रूर करें। धन्यवाद।